एजुकेशन और ट्राइबल दोनों डिपार्टमेंट में शिक्षकों के ट्रांसफ़र हुए हैं। दोनों डिपार्टमेंट के शिक्षक अपना ट्रांसफ़र ऑर्डर कैसे डाउनलोड करें, इस संबंध में चैनल में वीडियो अपलोड किया जा चुका है, जिसे आप देख सकते हैं और अपना ट्रांसफ़र ऑर्डर डाउनलोड कर सकते हैं। अब शिक्षकों का ट्रांसफ़र हो जाने के उपरांत इसमें शिक्षकों का कमेंट्स आ रहा था कि सर अब हम रिलीव कैसे हों। जैसे हम देखेंगे कि इसमें जो शिक्षकों के कमेंट्स आए हुए हैं, जैसे जीत अवस्थी जी हैं, इन्होंने कमेंट्स किया कि सर ट्रांसफ़र की रिलीविंग की क्या प्रोसेस है, कृपया कर जानकारी देने का कष्ट करें। वहीं लखन चौहान जी बोलते हैं कि सर नमस्कार, ट्रांसफ़र हो गया है लेकिन समझ में नहीं आ रहा है आगे की प्रोसेस क्या है, प्लीज़ कृपया बताएँ। तो इसमें बताना चाहेंगे कि यदि आपका ट्रांसफ़र हुआ है तब आपको नियम अनुसार सबसे पहले अपनी शाला से समस्त प्रभारों को सौंपते हुए कार्यमुक्त होना है संकुल के लिए। शाला से कार्यमुक्त हो जाने के उपरांत अब आपको संकुल में एक आवेदन देना है कार्यमुक्त करने संबंध। इसमें सामान्य सा आवेदन आपको लिखना है, जिसमें आपको उल्लेख कर देना है कि आप किस संस्था में पदस्थ थे और किस आदेश के अनुसार आपका स्थानांतरण किस संस्था में हुआ है। और इसमें संकुल प्रचार महोदय से निवेदन कर लेना है कि सर कृपया कर उक्त संस्था के लिए हमें कार्यमुक्त करने का कष्ट करें। और संकुल में आप जो आवेदन कर रहे हैं, इस आवेदन के साथ में आपको अपने ट्रांसफर ऑर्डर की कॉपी संलग्न कर देना है। साथ ही आप शाला से जो कार्यमुक्त हुए हैं इसका प्रतिवेदन भी आप इसमें संलग्न कर दें। अब आपने जो आवेदन किया है, इस आवेदन के अनुसार आपको संकुल के द्वारा ऑनलाइन एजुकेशन पोर्टल से रिलीव किया जाएगा। रिलीव करने के लिए संकुल जैसे लॉगिन करेंगे तो इसमें एक ऑप्शन आता है डीडीओ लॉगिन में, employee relieving oblique joining management. तो संकुल के द्वारा इस ऑप्शन पर क्लिक किया जाएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन हमें दिखाई देगा ऑनलाइन रिलीविंग आदेश प्रबंधन। इस ऑप्शन से कर्मचारियों को संकुल के द्वारा कार्यमुक्त किया जाएगा। अब संकुल के द्वारा ऑनलाइन रिलीव कर देने के उपरांत इसमें एक रिलीव ऑर्डर भी जनरेट होगा, जिसे कर्मचारी को संकुल के द्वारा देना होगा। और इसके उपरांत कर्मचारी एक आवेदन करेंगे उस संस्था में जहां ट्रांसफर हुआ है, और आवेदन के साथ में जो रिलीव ऑर्डर है वो और ट्रांसफर ऑर्डर दोनों कॉपी संलग्न करना होगा। जहां रिलीव ऑर्डर को देखते हुए आपको संबंधित संकुल के द्वारा, संबंधित डीडीओ के द्वारा ज्वाइन कराया जाएगा। इसमें बताना चाहेंगे कि कर्मचारी को रिलीव करते समय एक ऑर्डर नंबर भी लगता है जो कि कर्मचारी के ऑर्डर में रहता है। अब जैसे ट्राइबल विभाग की बात करें, ट्राइबल विभाग में जो ऑर्डर हुए हैं इसमें ऑर्डर नंबर इस प्रकार का दिया गया है जो कि एजुकेशन पोर्टल पर एक्सेप्ट नहीं होगा। इसमें केवल एम्प्लॉय कोड दिया गया है। तब ऐसी परिस्थिति में इन कर्मचारियों को ऑनलाइन कैसे कार्यमुक्त करें, तो इन्हें कार्यमुक्त करने के लिए डीडीओ में ही ऑप्शन दिया जाता है पेरोल मैनेजमेंट में। जैसे हम पेरोल प्रबंधन प्रणाली इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, जिसमें रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन है। इस पर क्लिक करके हम कर्मचारी को ट्रांसफर कर सकते हैं, ट्रांसफर एम्प्लॉय।
इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो भी कर्मचारी का ट्रांसफ़र ऑर्डर नंबर है, जैसे ट्रैवल की बात करें तो यहाँ पर ट्रांसफ़र ऑर्डर नंबर जो रहेगा वो आपको फिल कर देना है और ऑनलाइन कर्मचारी को ट्रांसफ़र कर देना है। डीडीओ के द्वारा कर्मचारियों के ट्रांसफ़र की ऑनलाइन रिक्वेस्ट सेंड कर देने के उपरांत इसे डीओ कार्यालय के द्वारा अप्रूव किया जाएगा और अप्रूव हो जाने के उपरांत संबंधित संस्था में, संबंधित संकुल में, जिस संकुल में कर्मचारी का ट्रांसफ़र हुआ है वहां से एक्सेप्ट होने के उपरांत कर्मचारियों का डीडीओ ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ट्रांसफ़र हो जाने के उपरांत एक सामान्य सी प्रक्रिया रहती है, जिसमें सबसे पहले हमें अपनी शाला से वरिष्ठ कार्यालय के लिए कार्यमुक्त होना रहता है, जहां वरिष्ठ कार्यालय के द्वारा संबंधित संस्था में जहां हमारा ट्रांसफ़र हुआ है उस संस्था के लिए कार्यमुक्त किया जाता है ऑनलाइन और ऑफलाइन। ये थी स्थानांतरण उपरांत कार्यमुक्त करने संबंधी एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी से आपको सहयोग जरूर प्राप्त होगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.